Hello everyone, welcome back to my channel. आज हमने कुछ cookware मंगाया है और मैं चाहती थी कि आपके साथ इसकी वीडियो मैं शेयर करूं। तो चलिए हम इसको ओपन करते हैं और मैं आगे बताऊंगी कि हमने इसे कितना में और कहां से परचेज किया है। तो चलिए ओपन इसको करते हैं।
इसे मैंने पहले ही अनबॉक्स करके देख लिया था ताकि ये पीस डैमेज ना हो, क्योंकि कभी-कभी ना बहुत ही ख़राब ढंग से पैक करके भेजते हैं और पीस भी डैमेज आ जाता है और रिटर्निंग में बहुत प्रॉब्लम होता है। तो यहाँ चलिए मैं अब इसे दिखाती हूँ। बहुत ही अच्छी है इसकी क्वालिटी और ये ग्रेनाइट कोटिंग में है, ब्लैक कलर का है ग्रेनाइट कोटिंग में। और इसका जो डायमीटर है वो 28 सेंटीमीटर है और कैपेसिटी की बात करूं तो ये 3.5 लीटर का है, तो काफ़ी बड़े साइज का है। मुझे लग रहा था कि ये छोटा साइज आएगा, लेकिन इसकी साइज जो है काफ़ी बड़ी है और ये इंडक्शन फ्रेंडली है। तो आप देख सकते हैं नीचे का जो बेस है काफ़ी फ्लैट है, तो आप इंडक्शन पे भी इसे आराम से यूज कर सकते हैं। और इसकी हैंडल की बात करूं तो ये वुडन हैंडल में है, तो बहुत ही अच्छा है। ये karahi गर्म होने पे भी आप इसे आराम से पकड़ सकते हैं। तो मुझे ये karahi बहुत ही पसंद आया है क्योंकि इसकी क्वालिटी वगैरह सब कुछ बहुत ही अच्छा है। और इसकी जो रेटिंग थी ना वो 5 थी, मतलब 5 रेटिंग थी इसकी, तो मैंने इसे परचेज किया है। और इसका जो लीड है ना वो भी ट्रांसपेरेंट ग्लास में है, तो मुझे ये भी काफ़ी पसंद आया। और इसका जो हैंडल है वो भी वुडन में है, तो काफ़ी अच्छा है। इसे आप आराम से पकड़कर हटा सकते हैं और आप Cooking करते समय इसका यूज अच्छे से कर सकते हैं।
यदि मैं इसके प्राइस की बात करूं तो ये मुझे 1599 में आया है, मतलब कि 1600 में ये karahi मुझे मिला है। तो 1600 मुझे रीजनेबल प्राइस इसका लगा क्योंकि इसकी जो क्वालिटी है बहुत अच्छी है। तो मैं इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी, आप वहां जाकर चेक कर सकते हैं। और दूसरा जो आइटम मैंने लिया है वो है स्पैचुला, तो ये भी बहुत ही अच्छा है। और ये देखिए इसका जो हैंडल है ना ये भी वुडन में है और मैंने इस तरह का spatula लिया है, तो इसमें आपको वाइट कलर और भी कलर मिल जाएंगे इसमें, तो आप ले सकते हैं। और ये बहुत ही फ्लेक्सिबल भी है, तो Cooking करने में ये बहुत ही अच्छा है।
और इसका जो हैंडल है वो काफ़ी लंबा है, वुडन फिनिशिंग में है, क्योंकि आप जब स्टील का spatula यूज करते हैं तो वो Cooking करते समय गर्म हो जाता है और इस तरह का वुडन फिनिशिंग में आप जब यूज करेंगे तो वो गर्म नहीं होगा, तो आराम से आप Cooking कर सकते हैं।
बहुत दिनों से मुझे इच्छा थी इस karahi को लेने की, तो चलिए कुछ बनाते हैं और आपके साथ शेयर करते हैं।
तो आज हम फटाफट से इजी रेसिपी बनाकर रेडी करेंगे। तो यहाँ karahi में मैंने यूज़ किया है दो चम्मच तेल। तेल जब गर्म हो जाएगा तो हम इसमें कुछ सब्ज़ियाँ ऐड करेंगे। तो यहाँ हमने लिया है दो चम्मच बारीक कटा हुआ लहसुन, आधा शिमला मिर्च जिसे बारीक काट लिया है, आधा गाजर लिया है उसे भी हमने घीस लिया है और एक मीडियम साइज़ का प्याज लेना है। तो सबसे पहले हम डालेंगे इसमें लहसुन और इस तरह से इसका हल्का कलर चेंज होने देंगे। बहुत ही इजी है देखिए इस karahi में बनाना। अब हम डाल देंगे इसमें शिमला मिर्च, प्याज और गाजर। सभी सब्जियों को इसमें डाल करके हमें सौटे करना है।
इन सारी सब्जियों को हमें अच्छे से मिक्स करना है और थोड़ी देर के लिए हम सब्जियों को पकाएँगे। अभी हमने इसमें यूज़ किया है आधा कप कैबेज। तो आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग इसमें और भी सब्जियों को ऐड कर सकते हैं। और यहाँ देखिए हमने सारे सब्जियों को इसमें डाल दिया है। इसे अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। बहुत ही टेस्टी Chinese rice बनकर रेडी होता है। तो बस हम इन सारी सब्जियों को मिक्स कर दिए हैं। अब हम इसमें ऐड करेंगे स्वाद के अनुसार नमक। जब भी राइस बनाते हैं तो उसमें नमक का यूज़ ज़्यादा होता है। तो यहाँ हमने तीन छोटे चम्मच, हाफ़ हाफ़ चम्मच नमक का यूज़ किया है। वैसे आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा नमक रख सकते हैं। आप चाहें तो इसमें ग्रीन चिल्ली काट कर यूज़ कर सकते हैं, लेकिन मैंने यहाँ यूज़ नहीं किया है क्योंकि मैं बच्चों के लिए बना रही हूँ। अभी हम डाल देंगे आधा छोटा चम्मच ब्लैक पेपर, काली मिर्च पाउडर का यूज़ करना है, इससे Chinese rice में बहुत ही बढ़िया फ्लेवर आता है। और उसके बाद हम डाल देंगे दो चम्मच सोया सॉस। जब भी आप Chinese rice बनाइएगा तो उसमें सोया सॉस का यूज़ किया जाता है, तो आप इसे ज़रूर डालें। उसके बाद हम इसमें डालेंगे एक चम्मच वाइट विनेगर, इससे भी फ्लेवर अच्छा आता है, तो इसका भी आप यूज़ ज़रूर करें। ज़्यादा नहीं यूज़ करना है, बस एक चम्मच के करीब हम इसमें डालेंगे और इन सभी को हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। इसमें हमें भी यूज़ करना है रेड चिल्ली सॉस। आप चाहें तो रेड चिल्ली सॉस या ग्रीन चिल्ली सॉस का भी यूज़ कर सकते हैं। मैं हाफ़ चम्मच रेड चिल्ली सॉस का यूज़ करूँगी। इन सब्जियों को अच्छे से मिक्स करने के बाद हम पाँच मिनट के लिए कवर करके रखेंगे ताकि जो सब्ज़ी है अच्छे से कुक हो जाए। यदि आपको क्रंचीनेस फ्लेवर पसंद है तो इन सब्जियों को आप ओपन में ही फ्राई करें और उसके बाद आप राइस इसमें डालकर मिक्स कर लें। और ये जो मैंने spatula लिया है ये बहुत ही बढ़िया है, बहुत ही फ्लेक्सिबल है और इस तरह से देखिए आप इसे सर्विंग में भी यूज़ कर सकते हैं।
तो अब हम इसे पाँच मिनट के लिए लीड लगाकर कुक होने देंगे। तो पाँच मिनट हो चुका है, अब हम इन सब्जियों को चेक कर लेंगे। हमें ज़्यादा देर के लिए इसे कुक नहीं करना था, बस हल्का सब्ज़ी सॉफ्ट हो जाए उतना ही करना था। तो यहाँ जो है सब्ज़ी बिल्कुल अच्छे से सॉफ्ट हो गया है। तो चलिए अब हम इसमें राइस डालेंगे। अभी हमें इसमें राइस डाल देना है। राइस आप अपने मनपसंद टेस्ट के अकॉर्डिंग ले सकते हैं। यहाँ मैंने कोलम राइस का यूज़ किया है, जिसे पहले ही स्टीम करके रख लिया था। आप चाहें तो इसकी जगह बिरयानी राइस या फिर बासमती राइस का यूज़ कर सकते हैं। तो कोई भी राइस आप इसमें यूज़ कीजिए और इस तरह से जब आप बनाइएगा तो बहुत ही टेस्टी लगता है Chinese rice. और हम देखिए यहाँ अच्छे से इसे मिक्स कर लेंगे। बहुत ही फटाफट से ये रेसिपी बनकर रेडी हो जाता है और इसमें आपको कोई रायता किसी भी चीज़ की ज़रूरत नहीं होती है, आप इसे ऐसे भी खा सकते हैं तो बहुत ही टेस्टी लगता है। इस रेसिपी को आप एक बार ज़रूर ट्राई करके देखिएगा। उम्मीद करती हूँ मेरी आज की रेसिपी आपको पसंद आई होगी। पसंद आए तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर करना और मेरी चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए, फैमिली फ्रेंड के साथ शेयर कीजिए और बेल आइकन को हिट करना ना भूलिए ताकि मेरे नए नए रेसिपीज आप तक पहुंचते रहे। फिर मिलेंगे किसी और नए रेसिपी में, तब तक के लिए
टेक केयर, बाय बाय।